कि अपने कुछ जजबातों को पन्नों पर उतार कर मुझे कुछ अच्छा सा लगता है क्योंकि मैं असका अगर्व कला में मुझे को सबसे ज्यादा समझता है अब प्यार तो ज्यादा तरलोग करते हैं बड़ किसी का सक्सेस्फुल होता है किसी का नहीं होता है और जब किसी को पता चल जाता है कि मेरा successful नहीं हो पाया लेकिन फिर भी वो बहुत प्यार करता है तो उसके जो emotions होते हैं और बहुत टूट जाता है वो और जो शिक्वे करता है लाचार अपने आपको देखता है तो उस पर मैंने कुछ लिखाता मैंने अपनी हयात के कुछ लम्हें भुला दिये और मेरी हयात मानो जैसे बेजार सी हो गई मैं सफर तो सुहाना रहा उसका मगर पता नहीं क्यों मेरी उल्फते मन्जिल लाहासिल हो गई कुछ तो तालुक है आज भी मुझसे तेरा वो नहीं पारा कुछ भी मुझसे अलग मेरा बना दी तुमने ये लाहासिल मुहबत की कहानी अपकर विदो मुझे इन सब से रिहा मेरी धड़कने भी अब हवा हो चली है तुद को समभालू कैसे तुमी बता दो जरा मेरी धड़कने भी अब हवा हो चली है तुद को समभालू कैसे तुमी बता दो जरा तुम कल किसी और के हो जाओगे मैं कुछ कर नहीं पाऊँगा तुम मुझसे बहुत दूर हो जाओगे मैं रोक नहीं पाऊँगा हक नहीं रहेगा मुझे कहने का अपना तुम्हें, कोई और जो कहने लगेगा अपना तुम्हें, अब मैं खो जाओंगा कहीं मत ढूंडने आना मुझे, खुदा अइसा करे मेरे हिस्से के भी खुशियां देदे, लिक लेता हूं कभी-कभी खुद को समेटिने के लिए खुदा पड़ तो लेता है, पर पतार नहीं था-गा नहीं तवज्चणा देता एक टाइम ऐसा आता है कि जब तक कि निसान को अपनी मौबबत का मलाल रहता है मलाल में इस दुख तब तक वो अपनी जिन्दगी में आगे नहीं बढ़ पाता है तो एक जो सच्चा प्रहीज होता है वो यह सोचता है मेरी कैसी मेरी अपने जिन्दगी कुल परवानी लेकिन अ क्या होगा रहा घ्र founding को सकती हो में इसे स्यादा मॉली कि धुश है में लिखाता कि तू ऐसा कर मझे एक ढूरा दूर समझ ले कर मläइया मैं त congressional ठूश orders समझ ले कि या कोई हाँ ये सच है कि मुकमल नहीं हो पायेगा हमारे इश्क का कारोँ या तो तू भुद को बदनसीब समझ ले ये नसीब का एक गंदा खेल समझ ले तू ने अपने दिल के किसी कोने में वो कोई फूल खाजान का समझ ले खाजान निस पच्छाड मौसम वो कोई फूल मौसम खाजान कर समझ ले जो तू मरतबा पहले चाहती थी उसी की तू अफिर से जिस्टुचू कर ले तू फिर से एक बार मेरे कहने पे अपने वजूद को समझ ले Thank you so much